Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूं। ये वीडियो है विद्यालय अभिलेखीकरण एवं वित्तीय दक्षता पर आधारित है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जो पुरानी पंजिकाएँ थीं, जो पुराने रजिस्टर थे, उनकी जगह लेने वाली हैं चौदह नई पंजिकाएँ। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि पहले चौवालीस पंजिकाएँ प्राइमरी स्कूलों में चलती थीं, चौवालीस की जगह चौदह पंजिकाएँ आ रही हैं, तो बाकी पंजिकाओं का क्या होगा, यानी वो सारी चीज़ें कहाँ पर लिखी जाएंगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो चौवालीस पंजिकाएँ थीं उनका चौदह पंजिकाओं में कैसे समेकन हुआ, अर्थात कौन-कौन सी पंजिकाओं का समेकन हुआ है, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो बहुत ही छोटी है और आप जो है देखिए कि स्कूलों की तरह जो है पंजिकाओं का भी मर्जर हो गया है। तो आइए हम आपको ले चलते हैं वीडियो में और दिखाते हैं कि किस पंजिका का किस में मर्जर हुआ है। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि वित्तीय विद्यालय अभिलेखीकरण एवं वित्तीय दक्षता, और पहले जो है इतनी ढेर सारी पंजिकाएं आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, भले ही ये स्पष्ट नज़र नहीं आ रही हैं, लेकिन आप इनकी गिनती कर सकते हैं कि जो विद्यालय अभिलेख हैं वो कितने थे। यानी कुल हमने जो काउंटिंग किया है हमारे हिसाब से यहाँ पर 44 आ रहा है। कुल 14 पंजिकाएं चलती थीं और इन 14 पंजिकाओं में अब जो है आपके पास रह गई हैं कुल मिलाकर के ये जो है, ये जो चौवालीस पंजिकाएं थीं, चौवालीस पंजिकाओं में अब आपके पास कुल रह गई हैं ये दस, चौदह पंजिकाएं, जिसमें दस पंजिकाएं हैं प्रशासनिक अभिलेख हैं, जिसमें से है आपका शिक्षक डायरी, उपस्थित पंजिका, प्रवेश पंजिका, कक्षावार उपस्थित पंजिका, निःशुल्क सामग्री वितरण पंजिका, बैठक पंजिका, ग्राम वार्ड शिक्षा निरीक्षण पंजिका, पत्र व्यवहार पंजिका, बाल गणना पंजिका, पुस्तकालय एवं खेलकूद पंजिका। और चार पंजिकाएं जो हैं वो वित्तीय अभिलेख हैं, जिसमें है कि एमडीएम पंजिका, स्टॉक पंजिका, आय व्यय पंजिका, और जो चौथी है वो नीचे देख लीजिए यहाँ पर इस स्लाइड में, एमडीएम पंजिका, चेक इशू पंजिका, बजटवार, स्टॉक पंजिका, आय व्यय पंजिका। इन पंजिकाओं को जो है शासनादेश संख्या आप देख पा रहे हैं दो सौ सड़सठ बटे अड़सठ डैश पाँच दो हज़ार बीस दिनांक चौदह आठ दो हज़ार बीस को जो है इन पंजिकाओं का आदेश हुआ है। ये चार पंजिकाएं हैं आपकी, ध्यान दे लीजिएगा, ये चारों पंजिकाएं आपकी हैं किस प्रकार की, ये चारों पंजिकाएं हैं आपकी जो है वित्तीय, और दस पंजिकाएं हैं आपके प्रशासनिक। तो आइए देखते हैं कि आखिर वो प्रशासनिक पंजिकाएं जो हैं उनमें कहाँ पर किसका जो है समेकन हुआ है, किसका कहाँ पर मर्जर हुआ है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आप देखेंगे कि पहले जो है सबसे पहले जो विद्यालय अभिलेख है वो है शिक्षक डायरी। आपको मालूम है कि शिक्षक डायरी जो होती है वो शिक्षक का संदर्शिका होती है, शिक्षक का आईना होती है, जिसमें कि शिक्षक जो है अपने सभी योजनाओं को लिखते हैं, यानी सभी कार्य योजनाओं को शिक्षक डायरी में लिखते हैं। शिक्षक डायरी लिखना जो है एक प्रकार का जो है कहा जाए तो एक अच्छी आदत है, एक प्रकार की जो है अपने अपने सबकी जो है एक विशेष विशेषता होती है। तो कुछ लोग जो है डायरी हमेशा लिखा करते हैं, तो शिक्षक को भी चाहिए कि जो है वो अपनी डायरी लिखे, डायरी में अपनी कार्य योजना बनाए, प्रतिदिन की घटनाओं को अंकित करे, ये बहुत ही अच्छी बात होती है। तो ऐसी ही एक सुंदर डायरी जो है आप सभी ने देखा होगा कि आपको प्राप्त होगी और उस डायरी में ये मुख्य चार भाग होंगे। अध्यापक का संक्षिप्त परिचय, शिक्षण योजना एक दृष्टि, शिक्षण योजना का प्रारूप एवं वितरण और शिक्षण योजना। यानी शिक्षण योजना आपको डायरी में बनानी होगी, जो है शिक्षण योजना का प्रारूप वहाँ पर दिया होगा, ठीक है। और इसमें जो है आपको डायरी में कुछ निरीक्षण के लिए भी कॉलम बने होंगे, जिसमें कि जो है आपके विद्यालय में जो अनुश्रवण होगा, कभी एआरपी महोदय आते हैं, एसआरजी महोदय आते हैं, तो वो भी जो है आपका आपकी डायरी में जो है अनुसरण करेंगे और वहाँ पर लिखेंगे। तो सबसे पहला जो प्रमुख अभिलेख है दोस्तों वो है आपका शिक्षक डायरी, जिसके जो है ये चार मुख्य जो है भाग हैं। फिर आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि जो है क्या है। फिर आता है विद्यालय अभिलेख उपस्थित पंजिका। दोस्तों आपको मालूम है कि पहले जो पंजिकाएं हुआ करती थी सबकी अलग-अलग हुआ करती थी, यानी कि अध्यापक उपस्थित पंजिका अलग, अनुदेशक उपस्थित पंजिका अलग, शिक्षा मित्र उपस्थित पंजिका अलग, प्रेरक उपस्थित पंजिका, रसोइया उपस्थित पंजिका, यानी इस तरह से चार पांच तो जो है आपकी उपस्थित पंजिकाएं बन जाती थी। और जब कोई अधिकारी आता था, निरीक्षण में आता था, जो है पंजिकाओं को देखना चाहता था, तो फिर आप अलग-अलग पंजिकाएं ढूंढ करके उसे जो है दिखाते थे, निरीक्षण करवाते थे। तो दोस्तों इन सब चीज़ों को कम करने के लिए जो है एक समेकित पंजिका बना दी गई है। सभी की उपस्थिति हेतु तो एक समेकित पंजिका है जो कि है आपका उपस्थित पंजिका। और दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि क्वेश्चन ये है कि आखिर उपस्थित पंजिका में जो जो है विद्यालय के अध्यापक हैं उनका हम नाम कैसे लिखेंगे, या फिर जो है अगर विद्यालयों का संविलियन हो गया है तो उनका नाम हम कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों अगर मान लीजिए कि आपका विद्यालय का संविलियन नहीं है, आप प्राइमरी विद्यालय आपका है, तो सबसे पहले जो है सबसे ऊपर जो है हेड का नाम लिखा जाएगा। उसके बाद फिर जितने सहायक हैं सभी सहायकों का नाम जो है वरिष्ठता के क्रम में लिखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद फिर अगर आपके विद्यालय में शिक्षा मित्र हैं तो शिक्षा मित्रों का नाम, फिर रसोइयों का नाम जो है, प्रेरक हैं तो प्रेरकों का नाम जो है लिखेंगे। इसी क्रम में जूनियर विद्यालयों में भी यही होना है कि सबसे पहले हेड का नाम लिखेंगे या प्रभारी प्रधानाध्यापक का नाम, नाम लिखेंगे। उसके बाद जितने भी सहायक हैं सभी को वरिष्ठता के क्रम में लिखेंगे। फिर अनुदेशक आते हैं, प्रेरक आते हैं, जो भी उसके नीचे लिखे जाएंगे। तो सभी की जो उपस्थित पंजिका है एक साथ बनेगी। अगर मान लीजिए कि आपका संविलियन विद्यालय है तो अब क्वेश्चन आता है कि संविलियन विद्यालय में अगर जो है प्राइमरी का प्राइमरी में संविलियन हुआ है तो यहाँ पर अगर दो हेड टीचर हैं जिसमें कि एक जो है आपका इंचार्ज हो गए और एक दूसरे हेड टीचर हो गए, तो सबसे पहले इंचार्ज का नाम लिखेंगे, फिर दूसरे हेड का नाम लिखेंगे, उसके बाद सभी सहायकों का नाम जो है वरिष्ठता के क्रम में लिखा जाएगा। यही चीज़ अगर प्राइमरी और जूनियर का संविलियन हुआ है तो सबसे पहले जो है जो पूरे विद्यालय के जो हेड हैं, जूनियर के जो वरिष्ठ अध्यापक हैं उनका नाम लिखेंगे, उसके बाद प्राइमरी के हेड का नाम लिखेंगे, उसके बाद फिर सभी अध्यापकों का जो है वरिष्ठता के क्रम में नाम लिखता हुआ चला जाएगा। पहले जूनियर के विद्यालयों का लिखेंगे, उसके बाद प्राइमरी के विद्यालयों का, फिर शिक्षा मित्रों का, अनुदेशकों का, मतलब वरिष्ठता के क्रम में आपको जो है नाम लिखना है। तो इस तरह से सब पूरी जो उपस्थित पंजिकाएं हैं वो समेकित होकर के एक पंजिका का रूप धारण कर ले रही हैं। फिर आगे चलते हैं, आगे देखते हैं दोस्तों, दूसरा ये है विद्यालय अभिलेख में प्रवेश पंजिका। पहले आप प्रवेश पंजिकाओं में जो है एक अलग रजिस्टर बनाते थे, उसके बाद फिर प्रवेश पंजिका अलग बनाते थे। यहाँ पर आपको प्रवेश पंजिका में तीन चीज़ें अंकित करनी है, ध्यान दीजिएगा। नामांकित छात्र छात्राओं का संपूर्ण विवरण, अंतिम कक्षा उत्तीर्ण व अन्यत्र गमन हेतु और स्थानांतरण प्रमाण पत्र निर्गमन का विवरण, ये चीज़ें जो है लिखी जाएंगी आपकी प्रवेश पंजिका में। फिर आगे है दोस्तों, अगला अभिलेख जो आ रहा है वो है छात्र उपस्थित पंजिका। तो विद्यालय में छात्रों की दैनिक उपस्थित के विवरण हेतु कक्षावार उपस्थित उपस्थित पंजिका बनेगी, ये तो पहले जैसे ही रहेगी जो है, ठीक है। फिर अगला पॉइंट आता है जो है निःशुल्क सामग्री वितरण पंजिका। तो दोस्तों जानते हैं कि प्राथमिक विद्यालयों में विभिन्न चीज़ें जो है निःशुल्क बच्चों को वितरित की जाती हैं, जिसमें आपका है जो है निःशुल्क पाठ्य पुस्तक वितरण, निःशुल्क ड्रेस वितरण, निःशुल्क बैग वितरण, निःशुल्क जूता मोजा वितरण, निःशुल्क स्वेटर वितरण आदि सामग्री के वितरण हेतु एक समेकित पंजिका बनेगी। पहले इन सब की अलग अलग पंजिकाएं जो है बनती थी, तो ढेर सारी पंजिकाएं हो जाती थी। अब इनका जो प्रारूप बन करके आएगा वो प्रारूप शासन की तरफ से ही बन करके आएगा, हमें उस प्रारूप में भरना होगा। लेकिन दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि जो है ये चूँकि टाइम एंड मोशन लागू हो चुका है, तो अभी भी जो है आप इन चीज़ों को एक कागज़ में इसी क्रम में रखिएगा, ताकि आपको जब पंजिकाएं मिल जाएं तो आप उसमें उनकी एंट्री दिखा दीजिएगा। और आप चौदह पंजिका मिलने के बाद जो आपकी पुरानी पंजिकाएँ हैं उन सारी पंजिकाओं को जो है आप संभाल करके अपना आखिरी पन्ने पर जो है अपना हस्ताक्षर मुहर करने के बाद उन सबको क्लोज कर देंगे। क्लोज करके आप उसे अलमारी में रख देंगे। और जहाँ तक बात आती है जो आपका एस आर रजिस्टर है, तो सबसे मेन एस आर रजिस्टर ये है कि एस आर रजिस्टर को जो है आप क्या करेंगे, मान लीजिए कि अगर आपका मर्जर विद्यालय है, प्राइमरी और जूनियर है, तो सबसे पहले आप एस आर एस आर में जो है सिर्फ क्रमांक एक से एस आर देना शुरू करेंगे, ठीक है। पुराना एस आर रजिस्टर को आप बिल्कुल क्लोज करके बंद करके आप उसको रख देंगे और अब नया एस आर जो है वो आप क्रम एक से शुरू करेंगे। प्राइमरी के बच्चों का कक्षा एक के बच्चों का एक से शुरू करेंगे। इसी तरह से बढ़ते हुए क्रम में जो है आप प्रवेश एस आर रजिस्टर में बच्चों का जो है एस आर नंबर अलॉट करेंगे। यानी कक्षा एक से लेकर के आठ तक के पूरे बच्चों का एक साथ करना है अगर आपका विद्यालय मर्जर है तो। अलग अलग है तब तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर मर्जिंग विद्यालय है तो पूरे विद्यालय का एक साथ एस आर बनेगा। और फिर से मैं बता रहा हूं कि कक्षा एक से शुरुआत होगी और कक्षा एक का जो पहला एडमिशन होगा उसको S R number one allot किया जाएगा। फिर उसके बाद इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम चले जाएंगे जो है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे देखिए अगला जो रजिस्टर है वो क्या है, विद्यालय अभिलेख बैठक पंजिका। बैठक पंजिकाओं में पहले आप अलग अलग पंजिकाएं बनाया करते थे, जिसमें आपका विद्यालय प्रबंध समिति की बैठक हो गई, अध्यापक अभिभावक की बैठक हो गई, मां समूह, मीना मंच गठन, बाल संसद गठन, रसोइया चयन आदि कार्यवाही हेतु आपको एक समेकित पंजिका मिलेगी। अर्थात सारी बैठकों का जो है सिर्फ एक ही पंजिका में जो है आप विवरण दिया जाएगा, उसी में सब जो है सारे कॉलम्स बने रहेंगे। आपको जो है यहाँ पर ये सारी पंजिकाएं समेकित होकर के एक पंजिका का रूप ले लेंगे। फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और अगला है विभागीय प्रशासनिक अधिकारियों अधिकारियों हेतु विद्यालय अभिलेख निरीक्षण पंजिका। यानी अगर कोई भी प्रशासनिक अधिकारी, विभागीय अधिकारी अगर विद्यालय में निरीक्षण के लिए आता है तो उसके लिए भी एक पंजिका होगी, जिसमें आप ऑपरेशन कायाकल्प के अंतर्गत चौदह बिंदुओं का संतृप्तिकरण हो, चाहे आप इसका जो है निरीक्षण हो रहा हो, मध्याह्न भोजन योजना का निरीक्षण हो, सपोर्टिव सुपरविजन एवं अकादमिक कार्य कार्यक्रमों का क्रियान्वयन हो, यानी सारे के सारे जो निरीक्षण है वो सिर्फ एक ही निरीक्षण पंजिका में अंकित किए जाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर अलग अलग जो पंजिकाएँ हैं वो सभी जो है समेकित होकर के एक पंजिका का रूप धारण कर लेंगी। फिर अगला आता है दोस्तों पत्र व्यवहार पंजिका। ये भी विद्यालय अभिलेख में है। पत्र व्यवहार पंजिका में क्या क्या आपको अंकित करना है, विद्यालय से संबंधित निर्गत व आगम पत्र का विवरण, शिक्षक स्थानांतरण, पदोन्नति, सेवानिवृत्ति आदि का विवरण, ये सारी चीजें जो है आप लिखेंगे किसमें, पत्र व्यवहार पंजिका में आप इसको जो है जगह प्रदान करेंगे। फिर आता है अगला पॉइंट है बाल गणना पंजिका। तो दोस्तों जैसा कि मालूम होता, मालूम है कि आपको हर साल जो है जाकर के बाल गणना करना होता है। तो बाल गणना करने में जो है आप जहाँ भी जाते हैं वहाँ पर हर परिवार से जो है सारे बच्चों का रिकॉर्ड जो है आप लेते हैं कि कौन सा बच्चा जो है कहाँ पर है, कहाँ पढ़ रहा है, कहाँ नहीं पढ़ रहा है। तो इन सारी बातों का अभिलेख बनाने के लिए तीन से पहले आप क्या करते थे कि जो है छः से चौदह वर्ष के बच्चों की बाल गणना करते थे, लेकिन दोस्तों अब आपको करना है तीन से अठारह वर्ष आयु वर्ग के छात्र छात्राओं का विवरण, क्योंकि आपको मालूम है कि अब जो है जो प्री प्राइमरी कक्षाएं हैं वो भी प्राइमरी के साथ अटैच की जा रही हैं। तो अब जो है जो बच्चों का एडमिशन होगा कक्षा तीन तीन वर्ष के बच्चों से का होगा, तो आपको गणना करनी है तीन वर्ष से अठारह वर्ष वय वर्ग के छात्र छात्राओं का विवरण, और इसके लिए जो है आपको एक प्राप्त होगा जो है बाल गणना पंजिका। उसी बाल गणना पंजिका में सारा डिटेल जो है आप अंकित करेंगे। फिर अगला है जो है विद्यालय अभिलेख, पुस्तकालय एवं खेलकूद पंजिका। पहले इसके लिए भी आप अलग अलग रजिस्टर बनाया करते थे, लेकिन अब अब ये सब समेकित होकर के एक हो गया है। इसमें आएगा पुस्तकालय एवं खेलकूद सामग्री के क्रय हेतु प्राप्त धनराशि का विवरण, पुस्तकों की संख्या, विवरण, प्रकाशन आदि का विवरण, खेल के अंतर्गत बच्चों को आवंटित की जाने वाली सामग्री का विवरण। यानी कि इसी जो है में जो खेल वाली सामग्री है, जब भी आप बच्चों को देंगे तो आप इशू करने की डेट और बच्चे का नाम लिखेंगे और जब बच्चा उसको वापस करेगा तो वो भी विवरण आप जो है इसी रजिस्टर में लिखेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों जो है ये सब समेकित होकर के कुल मिला के चौदह पंजिकाएँ आपकी बन जा रही हैं, जिसमें से दस प्रशासनिक हो गई और चार वित्तीय पंजिकाएँ हो गई। आप इनको ध्यान रखिएगा और इसी के अनुसार आप अभी से अपनी तैयारी कर लीजिए। आप जो भी विवरण लिख रहे हैं इनको ध्यान में रखते हुए चलिए, ताकि जब आपको ये पंजिकाएँ प्राप्त हो जाएँ तो आप जो है सारा अंकन जो है इन पंजिकाओं में कर लें। तो दोस्तों आशा करता हूं कि मेरा यह छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इसे दूसरे मित्रों को शेयर भी कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।